अब दोस्तों अगर आप ढूंड रहा है बनारस में रूम अपार्टमेंट 1 बेस के यह वीडियो आपके लिए है अगर आप बनारस में चाहते हैं कहीं भी जो है रेंटल रूम अगर आप यहां चौप करते हैं यह इस्टेडी परपस के लिए आपको रूम चाहिए तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं बनारस के किसी भी लोकेशन पर हैं जैसे कि सिग्रा, महमुर्गंज, मल्दहिया, लक्सा, रत्यात्रा, कैंट, सुन्दरपूर, ककरमत्ता, डेयलडगलू, बियच्च्चू, दुर्गाकुंड, सिवपूर, ऐसे किसी भी एरिया में अगर आपको जो है कालूनी में अगर आपको अपाटमेंट, रूम, रेंड़ पे चाहिए तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं अगर आपका खुद का कोई प्रॉपर्टी है अगर आप रेंट भी देना चाहते हैं तो भी आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं सारी कॉंटेक्ट डीटेल जो है इंस्टाग्राम फेस्बूक और वाटसब जो है आपका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और एक चीज़ अगर आपको यहां बनारस में रूम है अपार्टमेंट है और आप उसे किराय भी दिना चाहते हैं तो भी आप हमसे कॉ है तो आप दिये गए नंबर पर हमें कॉंटेट कर सकते हैं हमाला नंबर जो है वीडियो के डीया गया है जो है आप वहां से खॉल करें बासटब कर आते हैं और अपना ड्रीम पूरा करते हैं कोई जॉब करने के लिए आता है को यहां पर बहुत सारे ऐसे लोकेशन है जहां पर रूम ढूंदना बहुत मुश्किल होता है उसके लिए हम आपको रेंटल सर्विस प्रवाइट करते हैं तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको रूम रेंट पे देना है तो भी अगर आप बनारस में रूम अपार्टमें बिल्डिंग आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं बनारस के जो है बहुत सारे ऐसे एरिया है जहां पे आपको बहुत ही अच्छी फैसलिटी साफ सफाई नीट इन क्लीन कालोनी मिल जाती है यहां पे आपको 1 भी एच के 2 भी एच के 3 भी एच के अगर आपको ग्राउंड फ्लोर पे आपके लिए जो है रूम एरेंज कर देते हैं अगर आप यहां जॉब करते हैं या इस्टेडी परफस के लिए आपको रूम चाहिए तो आप हमसे कॉंटेट किजिए जो है हम आपकी रिक्वार्मेंट जुरूर पूरी करेंगे जो है अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथ में बेल आइकॉन है उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन आउन कर लिजिए ताकि जो भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंचती रहे है उसके साथ साथ आप हमें सो में जो है तो आपका जो है 3,000 रुपए से लेकर जो है 50,000 रुपए रेंट तो है आपका रेसिदेंशल अगर आपको कामर्सिल प्लाउट गोदाम या आपको दुकान चाहिए आपको बिजनेस करना चाहते हैं बनारस के खिसी भी अरिया में तो भी आप हमसे कॉंटेक्ट कर स देंख्ते हैं हमारा कॉंटेक्ट नमर्बर वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन में है उसके अलावा आपको जो है जो भी विजली यूज करते हैं उसका रेडिंग अलग से होगा तो बिजली का मीटर अलग से है उसका रेंट आपको अलग से तो बिजली का मीटर अलग से है उसका जो भी यूनिट आप यूज करते हैं उसका पे आपको अलग से करना पड़ेगा पर यूनिट के हिसाब से उसके साथ-साथ हमारे चैनल पर आपको मार्केटिंग से जुड़ी information मिलती रहती है तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहे और ऐसी information के लिए जो है आप हमें subscribe करके रखे तो फिर गुलागात होगी आपके साथ फिर किसी next वीडियो में तब तक के लिए बाइ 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 चेक्या